फिर से एक और बार हमें माननीय प्रधानमंत्री को एक चिट्ठी लिखने की जरूरत पड़ी। आखिरी हफ्ते में पहुंच चुके हैं इस 40 दिन के नेशनल लॉकडाउन में, लेकिन जो समस्याएं पहले से ही हम नजर प्राइम मिनिस्टर की और सरकार की आकर्षित कर रहे थे इन चीजों पर, उनका समाधान अभी तक नहीं हुआ। भूखमरी बढ़ रही है देश में, बेरोजगारी आज तकरीबन तेरह करोड़ लोग जो है बेरोजगार हुए हैं इस लॉकडाउन के चलते हुए। इस समय बेरोजगारों को ये कहा गया तीन महीने की तनख्वाह उनको उनके लिए सुरक्षित रहेगी, लेकिन इसके लिए कोई इंतजाम नहीं। उनसे कहा गया नौकरी की छटनी नहीं होगी, लेकिन बड़े पैमाने पर छटनी हो रही है। गरीब को खाना खाना नहीं मिल रहा। अगर कोई अपनी दया से उनकी दक्षिणा से खाना दे रहे हैं तो अलग बात है, लेकिन सरकार जिम्मेदारी नहीं उठा रही। और हमारे जो भाई बहन जो आए दूसरे प्रांतों से काम करने के लिए अलग अलग जगहों पर, उनको वापस भेजने के लिए कोई इंतजाम नहीं और उनकी हालत हम रोज देखते हैं अपने सोशल मीडिया के अंदर और सब जगह। जनता की इन जरूरतों को मुख्य रूप से उनका समाधान करने के लिए जरूरी है साढ़े सात हजार रुपए हर इंसान को जिसको जरूरत है उनको कैश ट्रांसफर करिएगा और अगले तीन महीने तक हर महीने। और जो हमारे देश के गोदामों में जो सड़ रहा है अनाज साढ़े सात लाख साढ़े सात करोड़ टन, इस अनाज को आप फौरन आप जो है राज्यों को भेजिएगा ताकि गरीब लोगों की भूख हम मिटा सकें। गरीब लोगों को भूख मिटाने और हमारे मजदूरों का ख्याल करना ये अनिवार्य है इस सरकार की और इस जिम्मेदारी को पूरा करना है। और कोविड महामारी से निपटने के लिए ये जरूरी है कि टेस्टिंग बढ़े हमारे मुल्क में। टेस्टिंग के साथ साथ हमारे डॉक्टर और हमारे हेल्थ वर्कर्स जो है उनके लिए, उनकी हिफाजत के लिए आप जो है ये प्रोटेक्शन का जो जरूरत है सामान, उसके अंदर भी कमियां हैं। इसके चलते हुए कई सारे वो खुद शिकार हो गए इस महा, महामारी की, और ये हमारे लिए सबसे खतरनाक बात है। तो इन खामियों को, कमियों को पूरा करने के लिए ये चिट्ठी लिखनी पड़ी। प्रधानमंत्री जवाब तो देते नहीं हमारे सवालों के। एक तरफ से वो अपनी मन की बात कहते जाते हैं, लेकिन हमारी बात, देश की जनता की बात को सुनना जरूरी है उनको। सात महीने का समय मिला था, सात सात हफ्तों का समय मिला था हमें कि जब पहले मौत हुई है इस महामारी से अपने मुल्क में, लेकिन उस समय नमस्ते ट्रंप का प्रोग्राम या मध्य प्रदेश में सरकार गिराने की चक्कर में इसके बारे में कोई ध्यान नहीं दिया। आज इन सवालों के जवाब चाहिए, इन जरूरतों को पूरा करना है माननीय प्रधानमंत्री जी, और ये चिट्ठी उसलिए फिर से उनको ये सवाल को याद दिलाने के लिए लिखा गया।